उत्तराखंड की राजधानी देहरादून नगर निगम के mayor sunil uniyal gama से खास बातचीत की हमारे उत्तराखंड ब्यूरो चीफ सुभाष कौर ने। आइए आपको सुनवाते हैं क्या कुछ कहा mayor sunil uniyal ने।
उत्तराखंड में मानसून का सीजन आने वाला है और इससे पहले उत्तराखंड की राजधानी देहरादून के महापौर हमारे साथ यहाँ मौके पर मौजूद हैं बातचीत करने के लिए, sunil uniyal gama जी। उनसे जानेंगे कि आखिरकार मानसून को लेकर राजधानी देहरादून के महानगर की क्या स्थिति है और महानगर ने किस तरीके की तैयारी इस बार मानसून को लेकर की है। सबसे पहले तो सर आपका स्वागत है News World India पर।
जी नमस्कार, धन्यवाद।
सर, मानसून की दस्तक आने वाली है और उससे पहले देखा जाता है कि नगर निगम पर खास तौर से पूरे प्रदेश की नज़र होती है और क्योंकि राजधानी देहरादून का नगर निगम है तो सबसे ज़्यादा नगर निगम पर ध्यान रहता है लोगों का कि आखिरकार देहरादून के नगर निगम ने किस तरीके की तैयारियां राजधानी देहरादून के ड्रेनिंग सिस्टम के लिए की है। सर, क्या कुछ नई तैयारियां इस बार की गई हैं?
देखिए, बरसात से पहले हम हर वर्ष जो है जितने हमारे नदी नाले, छोटी नालियाँ, छोटी बिंदाल, इन सबको जो है साफ़ करते हैं और इस माह इस वर्ष भी जो है हमने अप्रैल माह से इसको काम प्रारंभ करा था और अधिकतर जो है मुझे लगता है कि 90% जो है अभी हमने नदी नाले साफ़ कर दिए हैं। फिर क्योंकि बरसात इस बारी पहले से ज़्यादा हो रही है और नदी नाले भी भर रहे हैं, तो इसलिए जो है लगातार हमारी टीम, अभी हमने एक अलग से टीम तैयार करी है कि जहाँ जहाँ शिकायतें आती हैं, जहाँ जहाँ जल भराव होता है, जहाँ भी समस्या हो उसका तुरंत समाधान किया जाए। तो इसके लिए नगर निगम ने पूरी टीम तैयार कर रखी है। एक हमने कंट्रोल रूम भी बनाया है जिसमें आपदा के समय कहीं जल भराव हो, कहीं कोई ऐसी समस्या हो जिससे पानी की निकासी होने में दिक्कत आ रही है, तो उसके लिए भी जो है हमने पूरी तैयारी करी और कंट्रोल रूम हमने एक बनाया है।
सर, ये ये ज़रूर देखा गया है कि और सालों की तुलना में इस बार जो मुख्य चौराहे होते थे, चाहे वो प्रिंस चौक हो, सर्वे चौक हो, रायपुर चौक हो, इनमें ज़रूर जो पानी की निकासी है वो तेज़ी से हो रही है। लेकिन जिस तरीके से स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है और सोशल मीडिया पर लोग कहीं ना कहीं स्मार्ट सिटी के काम से नाराज़ हैं, तो क्या लगता है कि बरसात से पहले ये काम ख़त्म कर लिए जाएंगे?
देखिए, स्मार्ट सिटी की अभी हमने अभी चार दिन पहले ही जिलाधिकारी के साथ बैठक करी थी। सारे जितने हमारे कार्यदायी संस्थाएं हैं और स्मार्ट सिटी के जो ठेकेदार हैं उन सबको बुलाया था और उनको हमने एक डेडलाइन दी थी कि तीस तारीख तक जो है जितने हमने नदी नाले खोद रखे हैं इनको जितनी खुदाई हो रखी है वो इस तीस तारीख तक कंप्लीट हो जाने चाहिए और इसमें अगर किसी का नुकसान होगा तो उस पर ज़रूर जिस विभाग पे कार्रवाई की जाएगी। तो डेडलाइन दी थी। आज हम जो है विधायक जी और हम जो है निकलेंगे भ्रमण पे और देखेंगे कि कितना काम इन्होंने पूरा करा है और कितने काम अभी बचे हुए हैं। जितने काम बचे हुए होंगे तो उसके साथ साथ उनको जो है अभी जिलाधिकारी के साथ एक फिर दोबारा हम कल एक बैठक करेंगे ताकि जो काम रह गए हैं उन्हें अतिशीघ्र जो है पूरा किया जाए ताकि बरसात में किसी किस्म की कोई दुर्घटना ना हो, किसी को कोई नुकसान ना हो, किसी पानी की वजह से किसी की दुकानों में पानी ना जाए, किसी के घरों में पानी ना जाए। ये हमारा प्रयास फर्स्ट डे से था और आज भी हमारा प्रयास ये है कि जितने नदी नाले खुले हैं उनको तुरंत जो है जो स्मार्ट सिटी ने खोदे उनको तुरंत ठीक किया जाए।
ये एक अच्छी पहल है राजनेताओं की कि जिस तरीके से जो जनहित के काम हैं, चाहे वो नदी नाले हों या फिर बरसात के दौरान जो भी काम स्मार्ट सिटी के चल रहे हों, उनको लेकर अधिकारियों को एक डेडलाइन दी जाए और यदि कार्रवाई न, काम नहीं होता है तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाए। लेकिन सर, इसके साथ ही एक बड़ी चीज़ ये भी है कि आपका लगभग पाँच साल का कार्यकाल अब समाप्त होने वाला है और इन पाँच सालों में आप कितना बदला हुआ राजधानी देहरादून के नगर निगम को देखते हैं। हालांकि स्वच्छता के स्तर पर कहीं बढ़ता हुआ नगर निगम देहरादून नजर आता है, लेकिन और कहीं ऐसी महत्वपूर्ण आप योजनाएं या चीज़ें बताएं जिससे कि प्रदेश की जनता को पता चले कि पिछले पाँच सालों की तुलना में कितना बदला हुआ देहरादून का नगर निगम अब नजर आता है।
देखिए, देहरादून जब 2018 2 दिसंबर को हमारे यहाँ शपथ ग्रहण थी, उस दिन हमने दो चीज़ें तय करी थी कि हम जो है लाइट की व्यवस्था नगर निगम 100% करता है और सफाई की व्यवस्था नगर निगम 100% करता है। तो हमारा प्रयास था कि हम सफाई पे फोकस करेंगे और जब हमने फोकस किया तो उस समय हमारा तीन सौ चौरासीवां स्थान था। आज हमारा जो है 315 अंकों का सुधार करके हम 69 पे हैं। निश्चित रूप से देहरादून में स्वच्छता के मामले में देहरादून के लोग भी जागरूक हुए हैं, उनकी जन सहभागिता हुई है और आज इसके अच्छे परिणाम आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जो पाँच सालों में हमने अपना टारगेट फिक्स किया था और इस बार हमारा और रहेगा कि हमारा अच्छा और इसका जो है पचास से नीचे नीचे हमारी इसकी रैंकिंग आएगी। ऐसी हमने जितना हमारा ये क्षेत्र है, हमने लाइट की व्यवस्था देने के लिए जो है जनता से कहा था कि हम लाइट जो है हंड्रेड परसेंट लाइट देंगे। जैसे शहर में व्यवस्था जो हमारा नगर निगम में आउटर जुड़ा था, जिसमें हमारा जो पैसे पैंसठ किलोमीटर का क्षेत्रफल था, अब वो एक सौ छियानवे किलोमीटर का क्षेत्रफल हो गया। इसमें हमने पैंसठ हज़ार लाइटें जो है नई एलईडी जो है अपने नए क्षेत्रों में लगाई है। जहाँ लाइटें, जहाँ बल्ब था, ट्यूबलाइट थी, सब हमने चेंज करके, जैसे शहर में रात को दूधिया कलर का जो है पूरा शहर जगमगाता था, वैसे ही हमने अब जो हमारा नगर निगम का पूरा क्षेत्रफल है, नगर निगम का हमारा क्षेत्र है, उसमें पूरी हमने जो है एलईडी लाइटें लगाई हैं और छः हज़ार जो पोल हैं वो भी हमने नगर निगम के माध्यम से लगाए हैं। कई ऐसी जगह थी जो हमारा नया क्षेत्र जुड़ा है, वहाँ लाइट की व्यवस्था नहीं थी, वहाँ पोल नहीं थे। जब पोल नहीं थे तो लाइट भी नहीं थी। ऐसे हमारे कई क्षेत्र ऐसे पुराने भी थे, जैसे हम बल्लूपुर से जो है पंडितवाड़ी की ओर जाएंगे तो आज तक वहाँ पोल नहीं थे, वहाँ हमने पोल लगाए हैं। हमारा ओल्ड जो राजपुर है, वो जो जंगल के किनारे लोग मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, वहाँ भी पोल नहीं थे, वो हमने पोल भी लगाए और लाइटें भी लगाई है। ऐसी मैंने 28 जगह पे जो है जहाँ लाइटें आज तक नहीं लाइटें थी, रोड लाइट, वहाँ हमने लाइटें लगाई हैं। ऐसी जो हमारा चाय बगान है, चाय बगान में जो है लोग जो है घूमने जाते थे सुबह चार बजे और वहाँ हादसा होता था, कभी आ, कोई हादसा होता था, कई किस्म के वहाँ जानवर भी आते हैं, तो जानवरों से भी जो है लोगों को खतरा रहता था। हमने वहाँ भी जो है चारों तरफ जो है लाइटें लगाई हैं और आज वहाँ की जनता जो है, जो मैंने देखा है कि रात को भी लोग घूमने जाते हैं, सुबह चार बजे लोग वहाँ घूमने निकलते हैं, तो अब उन्हें किसी किस्म का खतरा महसूस नहीं होता। वहाँ के लोगों ने मेरा एक बहुत बड़ा कार्यक्रम करके वहाँ जो लाइट हमने की व्यवस्था करी है, उन्होंने कहा पहली बार जो है नगर निगम में जुड़ा है और नगर निगम ने ये व्यवस्था करी है, तो न, उन्होंने मेरा वहाँ स्वागत भी किया था। मैं उनके क्षेत्र का जनता का भी बहुत बहुत धन्यवाद, आभार व्यक्त करता हूँ। और मुझे लगता है कि जो हमने अपने नगर निगम के माध्यम से जो विकास कार्य जो बहुत ज़रूरी काम थे वो भी हमने काम करने का प्रयास किया। और हमारा प्रयास था कि हमारा शहर जो है राजनीति जो हमारे अन्य दल वाले भी हैं, हमने नगर निगम के बोर्ड को जो है एक परिवार के रूप में चलाया और शहर की व्यवस्था करने के लिए हमने उसका जो है आ, कोई इसमें जो है राजनीतिक दलगत से उठ के जो है हमने इसके शहर को ठीक करने के लिए शहर को अपना शहर स्वच्छ दून सुंदर दून का जो हमारा शहरवासियों का नारा था उसके अनुरूप हमने काम किया है।
सर, एक और चीज़ ये है कि जब से आप मेयर बने उसके बाद विपक्ष कहीं ना कहीं कई सवाल नगर निगम को लेकर खड़ा करता रहा है, ख़ास तौर से सफाई को लेकर, जैसे कि आपने बताया कि सफाई बेहतर तरीके से की जा रही है, ड्रेनिंग सिस्टम को लेकर, स्मार्ट सिटी को लेकर। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि जितने बड़े वोट बैंक के साथ आप जीते थे, क्या उतना बड़ा आपने नगर निगम में बदलाव किए हैं? यदि किए हैं तो क्या लगता है कि आने वाले वक्त पर जनता विपक्ष को ही जवाब देगी, ना कि आपको जवाब देना पड़ेगा?
देखिए, नगर निगम बोर्ड में अगर हमने Bjp के पार्षद को 25 लाख दिए हैं तो कांग्रेस के पार्षद को भी 25 लाख दिए हैं। हमने यहाँ कोई वो नहीं किया। आज उन्हें दिखता है, जब साढ़े चार साल तक तो उन्होंने कहा नहीं निगम बहुत अच्छा काम कर रहा है, निगम हम सब साथ मिल के काम करेंगे, शहर को जो है सब मिल के जो है ठीक करेंगे। लेकिन आज जो है जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है तो विपक्ष का जो काम है वो विपक्ष अपनी भूमिका निभा रहा है। और मुझे लगता है कि हमें अपने आप को संतोष है कि हमने सबको साथ लेके काम किया और शहर के हित में काम किए, बड़े-बड़े काम करे, हमने कोई छोटे काम नहीं, बड़े-बड़े काम किए। हमने अगर आप कहें तो पलटन बाजार के जो छज्जे तोड़े गए थे उन छज्जों को भी बनाने के लिए बोर्ड ने पास करके जो है उनको लीगलाइज किया है और आज जो है पलटन बाजार के छज्जे हमने स्मार्ट सिटी के माध्यम से बनाए हैं। आज जो पलटन बाजार की पूरे देश भर में चर्चा हो रही है तो इसलिए चर्चा हो रही है कि हमने दलगत राजनीति से उठकर जो है उसमें पलटन बाजार में काम किया और पलटन बाजार आज जो है हमारी एक रूपता में एक भव्य पलटन बाजार हमारा दिख रहा है। मुझे लगता है कि विपक्ष का जो काम है विपक्ष अपनी भूमिका निभा रहा है, लेकिन हमारा जो प्रयास है कि हमने शहर के लिए जो हमने पहले दिन कहा था कि हम शहर को जो है अच्छा बनाएंगे, शहर को सुंदर बनाएंगे और इसको दलगत राजनीति से उठकर जो है अपने शहर को सुंदर करने के लिए शहर में जो भी विकास कार्य होंगे उसके लिए हम करेंगे।
सर, एक आखिरी सवाल है मेरा कि पाँच साल का कार्यकाल अब समाप्त होने वाला है, लेकिन ऐसी क्या चीज़ है, ऐसी कौन सी योजना है शहर के लिए जो आपको लगता है कि उसके लिए आपको समय अभी और मिलना चाहिए था, जिसको आप आने वाले वक्त में पूरा करेंगे?
देखिए, शहर में कुछ बड़े-बड़े काम हमने चिन्हित किए थे, लेकिन थोड़ा पैसे के अभाव में हम वो काम नहीं कर पाए। जैसे हमारा कैंट में कैंट में हमने एक मिनी झील का जो है माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसका शुभारंभ किया था और आज जो है क्योंकि वो 40-50 करोड़ रुपए उसमें लगने हैं, ऐसे हमारे तमाम काम, काम जो है पाइपलाइन में है। कुछ हमने वेंडिंग जोन बनाने थे, कुछ हमने जो है एक गेस्ट हाउस बनाना था, तो ये काम जो है पाइपलाइन में है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में ये काम भी हम पूरा करेंगे।
धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ देहरादून नगर निगम के mayor sunil uniyal gama जी, जिन्होंने बताया कि पाँच सालों में नगर निगम का विकास हुआ है और शहर में गंदगी साफ हुई है, लेकिन अभी भी कुछ महत्वपूर्ण काम है जिनको पूरा करना है। यदि मौका मिलेगा तो आने वाले वक्त में उन कामों को भी पूरा किया जाएगा। देहरादून से Subhash Gaur, news world India.